नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूं tcs जो क्रेडिट कार्ड पे काटा जाता है। हाँ जी दोस्तों, अगर आप tcs creditcard यूज़ करते हैं तो उस पर tcs काटा जाएगा। जब आप क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शन, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करोगे तो उस पर tcs काटा जाएगा, टैक्स कलेक्शन एट सोर्स। चलिए समझेंगे क्या होता है tcs और क्यों काटा जाता है। बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ समझने को मिलेगा। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पर पहली बार है, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का कंटेंट आपको मिलता रहे। सो दोस्तों, सबसे पहले तो ये समझना होगा कि tcs क्या होता है। tcs को टैक्स कलेक्शन एट सोर्स बोलते हैं, जो कि एक incometax का पार्ट है। ये आप सेक्शन 92 बी देख सकते हो, जहां पे बोलता है कि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के अंदर tcs काटा जाता है। तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन का मतलब हो गया कि ये कवर करता है ट्रांजैक्शन डिफरेंट कंट्रीज़ के बीच में, जैसे कि सेलिंग, बाइंग, इससे रिलेटेड अगर आप कोई ट्रांजैक्शंस कर रहे हो और इंटरनेशनली ट्रांजैक्शन हो रहा है एक कंट्री से दूसरे कंट्री के बीच में, तो उसके ऊपर टैक्स देना होता है। सो, जब भी आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करोगे इंटरनेशनली, तो उस केस में आपके ऊपर tcs एप्लीकेबल हो जाएगा। उस केस में अगर आपने जो स्पेंड किया तो आपका tcs काट लिया जाएगा। सो, ये डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस पे नहीं है, ये केवल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे। तो जब भी आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करोगे उस केस में आपका tcs काट लिया जाएगा। इसके लिए आप अपने क्रेडिट कार्ड की स्टेटमेंट को देख सकते हो, वहाँ पे लिखा होगा अगर आपका tcs कटेगा तो। तो क्या tcs कटेगा तो पैसा वापसी मिलेगा? बिल्कुल, tcs को आप अपनी रिटर्न के अंदर क्लेम कर सकते हो। देखो tcs का रेट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे 5% होगा, जो टोटल रिमिटेंस होगा उसके ऊपर 5% के हिसाब से tcs कटेगा। सेक्शन 206C 1G को देख सकते हो आप, ठीक है। तो 5% का जो tcs का रेट है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे होगा, जब आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करोगे तो। जब tcs काट लिया जाता है तो ये tcs आपके पैन कार्ड पे रिपोर्ट कर दिया जाता है और ये आपको 26 AS में भी दिखता है। तो जब भी आप आईटीआर फाइल करेंगे उस tcs को अपनी आईटीआर के अंदर क्लेम कर सकते हो, ठीक है, जितना भी tcs कटेगा। और tcs आपको दिखेगा आपकी 26 AS में, आईटीआर में उसको लेके उसका रिफंड ले सकते हो, incometax का रिफंड जो tcs कटा है। तो घबराने वाली बात नहीं है, जब भी अपने क्रेडिट कार्ड से ट्रांजैक्शंस करोगे आप इंटरनेशनली तो आपका tcs कटेगा, लेकिन उस tcs का क्लेम आप अपनी आईटीआर के अंदर ले सकते हो। आप चाहे तो हमारी Paid Services भी ले सकते हैं itrfiling की tcs क्लेम के लिए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो कैसे लगी जरूर बताएं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।